दोस्तों खूब सूरत होना अच्छा नहीं है बल्कि अच्छा होना खूब सूरत है खूबसूरत इंसान से महबबत नहीं होती बलकि जिससे महबबत हो जाए वो खूबसूरत होता है खूबसूरती हमेशा देखने वाले के मन में और नजरों में होती है वरना गलती निकालने वालों को तो ताज महल में भी कमी नजर आती है इश्वर से कुछ मांगने पर नहीं मिले तो उससे नाराज मत होना क्योंकि वो वह नहीं देता जो आपको अच्छा लगता है बलकि वो वह देता है जो आपके लिए अच्छा होता है यादों और वादों में क्या फर्क होता है? यादें हमें तोड़ देती हैं और वादें हम तोड़ देते हैं जिंदगी में मौत सबसे बड़ा नुक्सान नहीं होता सबसे बड़ा नुक्सान तो तब होता है जब दो दिलों के जिंदा रहते हुए उनके बीच आपसे रिस्ते तूड़ जाएं किसी भी रिष्टे को तोड़ने से पहले एक बार अपने आप से जरूर पूछना कि आज तक उस रिष्टे को आप निभा क्यों रहे थे सभी रिष्टों से मा का रिष्टा सबसे खास होता है क्योंकि बाकी सभी रिष्टे हमारे पैदा होने के बाद बनते हैं पर एक मा ही है जिससे हमारा रिष्टा हमारे पैदा होने से नौ महीने पहले बन जाता है स्वार्थ से रिष्टे बनाने की कितनी भी कोशिश करो रिष्टा कभी भी बनेगा नहीं और प्यार से बने रिष्टे को तोड़ने की कितनी भी कोशिश करो वो कभी तूटेगा नहीं खूपसूरत तस्वीरें निगेटिव से तयार होती हैं और वो भी अंधेरे कमरे में इसलिए आपके जीवन में जब भी अंधकार मजर आए तो समझ लेना इश्वर आपके भविश्य की सुन्दर तस्वीर का निर्मान कर रहा है एक खूपसूरत दिल हजारों खूपसूरत चहरों से ज़्यादा बहतर होता है इसलिए जिंदगी में हमेशा ऐसे लोगों को चुन्ना जिनका दिल चहरे से ज़्यादा खूपसूरत हो अपनी कमजोरी अपने राज उन्हें ही बताएं जो हर हाल में मजबूती से आपके साथ खड़े रही क्योंकि रिस्ता हो या मोबाइल जब नेटवर्क नहीं होता तो लोग गेम खेलने लगते हैं जो आपकी खामोसी से आपकी तकलीफ का अंदाजा ना कर सके उसके सामने अपनी तकलीफ जुबां से इजहार करना सिर्फ अपने लब्जों को जाया करना है अगर लोग आप से नफरत करते हैं तो इसके दो कारण हो सकते हैं पहला आप में कुछ ऐसा है जो वो पसंद नहीं करते और दूसरा या आप में कुछ ऐसा है जो उन में नहीं है दुनिया में सबसे बहतरीन रिस्ता वही होता है जहां एक मामूले सी मुस्कुराहट और हलकी सी सौरी से जिंदगी दोबारा पहले जैसी हसीन हो जाती है शीशा और रिस्ता दोनों ही बड़े नाजिक होते हैं दोनों में सिर्फ एक ही फर्क है शीशा हमेशा गलती से तूटता है और रिस्ते हमेशा गलत फैमियों से तूटते हैं किसी ने सच कहा है जिंदगी केवल दो दिन की है एक दिन आपके हक में और एक दिन आपके खिलाफ में जिस दिन आपके हक में हो तो कभी भी गुरूर मत करना और जिस दिन आपके खिलाफ हो तो थोड़ा सा सबर जरूर रखना जो लोग अपने पर घमंड करते हैं उनके लिए किसी ने क्या खूब लिखा है जन्म दूसरे ने दिया, नाम भी दूसरे ने दिया, सिक्षा भी दूसरे ने दी, रिष्टा भी दूसरे की वज़े से है काम करना भी किसी दूसरे ने सिखाया और अंत में शमसान भी हमें दूसरा ही ले जाएगा तुमारा इस संसार में क्या है जो तुम घमंड करते हो हर किसी को खुश करना शायद हमारे वस में नहीं है लेकिन किसी को हमारी वज़े से दुख नहीं पहुंचे ये बात तो हमारे वस में है कोई भी इंसान इतना अमीर नहीं होता कि वो अपना बीता हुआ वक्त खरीच सके और कोई भी इंसान इतना गरीब भी नहीं होता कि वो अपना आने वाला करना बदल सके अजब दुनिया की गजब कहानी है बच्छपन में जो भाई लड़ते थे कि मा मेरी है मा मेरी है वही अब बड़े होकर लड़ रहे हैं कि मा तेरी है मा तेरी है अच्छे कर्मों से लोगों को पहचानने की आदट डालिए अच्छे कपड़ों से नहीं क्योंकि अच्छे कपड़े तो बेजान पुतलों को भी पहनाए जाते हैं तुकानों में आपसी रिस्तों को अच्छा बनाने का एक मात्र मूल मंत्र है दूसरों के साथ ऐसा व्यावार कभी मत कीजिए जो आपको अपने लिए पसंद नहीं है गल्ती जिन्दगी का एक पेज है पर रिस्ते जिन्दगी की पूरी किताब है जलूरत पढ़ने पर गल्ती का एक पेज पाड़ देना पर एक पेज के लिए पूरी किताब मत खो देना जो तेरा है वो कभी नहीं जाएगा जो तेरा नहीं है तू उसे कभी नहीं पाएगा अच्छी नियत रख अपनी तू सदा है बंदे एक दिन खुदा भी चल कर तेरे पास आएगा